मैं आज भी आपके सामने बोलता हूँ I am big time failure और मैं चाहता हूँ कि मेरे जैसे लोग फेल्योर ना हो। मैं उन लोगों के लिए खड़ा होना चाहता हूँ जो मेरे जैसे लोग स्ट्रगल करने के लिए यहाँ पे आते हैं। तो मेरा सबसे अच्छा परम आनंद उसी पूजा के टाइम में ही आता है। मुझे लगा कि मुझे अपने आप पे दो तीन साल काम करने की ज़रूरत है, तो अब इस स्टेज पे घर से लेना पॉसिबल नहीं था। तो फिर मैंने एक्टिंग को ड्रॉप किया और डायरेक्शन और प्रोडक्शन में काम शुरू करना स्टार्ट किया। और यहाँ अपने यहाँ क्या होता है कि आप हिंदी में मूवी बना रहे हैं बट आप हिंदी को लेके सेम फील करते हैं। ऐसा मैं कोई बनावटी नहीं बोलूँगा कि मेरा काफ़ी करीबी में जीवन बीता है और मुझे अभी याद भी नहीं क्या था नहीं था, बट ये याद है कि मैंने बेरोजगारी नाटक लिखा था, डायरेक्ट किया था, परफॉर्म किया था और उसी के वजह से मुझे सारे स्कूल के टीचर्स जानने लगे थे। अदना सा लड़का इतना बड़ा सपना देखता है, तो मैं नंदन झा बोलता था, नहीं नंदन झा बनना है। क्या करते थे, वो ऑफिस था, तंग सा गंदा सा ऑफिस था, शाम होते ही उसको नीचे करते थे, उस पर सो जाते थे। दो तीन मंथ में आदमी बोलना नहीं सीखता, एक्टर कहाँ से बन जाएगा। और वैसा एक्टर जिससे आप करोड़ों रुपया कमाते हो, इतना नेम फेम, इतने करोड़ों ऑडियंस देखने के लिए आते हैं, वो एक्टर तीन मंथ में कैसे बन सकता है। विराट कोहली कितना भी अच्छा क्रिकेटर है बट वो सुबह उठ के प्रैक्टिस करना छोड़ दे तो सब वो बेकार हो जाएगा। तो ये आपका डेली बेसिस पे प्रैक्टिस करना होता है। न, कोई जुगाड़ नहीं था, कोई मेरे जानने वाले नहीं थे, कोई रेफरेंस नहीं था, बट इस मूवी मुझे काम करना था, मुझे एक्सपीरियंस करना था कि क्या क्या प्रोसेस है मूवी मेकिंग का। और फिर मैं अप्रिशिएट करता कि एनिमल जैसी फिल्में बननी चाहिए, बट नहीं बननी चाहिए। पंकज जी हम लोग साथ में, और मैंने उनको गर्दन पे उठाया था।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज हमारे साथ एक ऐसी शख्सियत मौजूद हैं जिन्होंने ज़ीरो से हीरो बनने का सफ़र तय किया है और कई लोगों को फिल्म इंडस्ट्री में हीरो बनाया है, एडिटिंग की दुनिया तक लेकर गए हैं और कम समय में इन्होंने अपनी मेहनत से, अपने धैर्य से जिस मुकाम को हासिल किया है ये बहुत ही कम लोग कर पाते हैं। तो नंदन झा जी इनका नाम है और इनसे बात करते हैं इनके करियर के बारे में, कैसे ये यहाँ तक पहुँचे और क्या-क्या कठिनाइयाँ आई। नंदन जी बहुत बहुत स्वागत है आपका।
Thanks Mukesh जी, जो आपने मुझे चांस दिया इस podcast के लिए। और फर्स्ट थिंग मैं बोलना चाहता हूँ, मैंने किसी को जीरो से हीरो, मैं मैं खुद जीरो से हीरो नहीं बना। मैं आज भी अपने आप को एक अनसक्सेसफुल आदमी बोलता हूँ और मेरे पास कोई भी आता है तो मैं उन्हें बोलता हूँ कि I am big time unsuccessful. और क्या रीजंस हैं कि आप अनसक्सेसफुल हो जाते हो, जिस आप ड्रीम को लेके आते हो एक्टर बनने के लिए, डायरेक्टर बनने के लिए, क्या रीजंस हैं कि आप उसको अचीव नहीं कर पाते हो। कहीं ना कहीं मेरी भी जर्नी एक एक्टर बनने की यहाँ पर हुई थी जो मैंने अचीव नहीं कर पाया। तो मेरा यही प्रयास होता है कि मेरे जैसे लोग जो यहाँ पे एक्टर, डायरेक्टर, एडिटर एक ड्रीम जॉब लेके आते हैं, एक सपना लेके आते हैं, तो उनको वो सक्सेसफुल रहे, उन्हें एक सही गाइडलाइन मिले, सही ट्रेनिंग मिले, सही प्लेटफॉर्म मिले, जिससे वो अपने ड्रीम को अचीव कर पाए। तो यही मेरा प्रोफेशन है और यही मैं कर रहा हूँ।
आप, आप थोड़ा अपने गांव के बारे में बताइए, कहाँ से हैं आप और क्या जर्नी रही है आपकी गांव की?
बिहार में एक जगह है मधुबनी डिस्ट्रिक्ट, तो उसी पे मेरे उसी डिस्ट्रिक्ट में मेरा छोटा सा गांव है, बरहनपुर नाम है उसका।
और उसी गांव में मेरा जन्म हुआ है। मेरी पढ़ाई लिखाई बेतिया एक जगह है जहाँ से मनोज बाजपेयी हैं और हमारे स्कूलिंग भी सेम था। हमारे स्कूल में काफ़ी सीनियर हैं मनोज बाजपेयी, उसी स्कूल से मैंने स्कूलिंग किया हुआ है। और फिर उसके बाद मैं दिल्ली जाके मैंने ग्रेजुएशन किया, फिर मैंने M B in media management किया। फिर कहीं ना कहीं एक्टिंग करने का मेरा था कि मुझे कहीं ना कहीं पूरा एक्टिंग ही करना था, उसी का मैं रास्ता बना रहा था। तो मुंबई आया कि चलो मुझे एज एन एक्टर अपने आप को इंडस्ट्री में काम करना है। बट जब आप यहाँ पे आए तो मुझे लगा कि मुझे दो तीन साल अपने आप पे काम करने की ज़रूरत है, क्योंकि एक एक्टर एक बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है। आप एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी चूज करते हो कि आपको एक्टर बनना है, लोग आपको देखने के लिए आते हैं। तीन घंटे के अलावा तीन सौ रुपये के अलावा तीन घंटे देते हैं आपको, तो टाइम इतना इंपॉर्टेंट होता है। मुझे लगा कि मुझे अपने आप पे दो तीन साल काम करने की ज़रूरत है, तो जाके ये चीज़ें करना पॉसिबल हो पाएगा। तो फिर मैंने, और जब मेरी घर की जो कंडीशन था थी कि मैं मुझे अब घर को देना था, मैं अभी घर से अब ले नहीं सकता था, और यहाँ पे मुंबई में इतना कॉस्टली जगह है, तो अब इस स्टेज पे घर से लेना पॉसिबल नहीं था। तो फिर मैंने एक्टिंग को ड्रॉप किया और डायरेक्शन और प्रोडक्शन में काम शुरू करना स्टार्ट किया। काफ़ी सारे सीरियल्स में मैंने अपना करियर स्टार्ट किया था। उतरन सीरियल्स मेरी करियर स्टार्ट हुई थी, तो वहाँ पे एज अ क्रिएटिव मैंने ज्वाइन किया था। फिर सीरियल के बाद में मैंने फिल्मों में काम किया, काफ़ी सारे एड फिल्म्स का डायरेक्शन प्रोडक्शन का हिस्सा बना। फिर जो मेरी खुद की जर्नी रही मुंबई की, और जो मैंने अपने आसपास के
मुंबई की जर्नी से पहले मैं थोड़ा सा गांव के बारे में और विस्तार में जाना चाहूँगा कि जब आप स्कूली पढ़ाई करते थे तो वो कैसे दिन थे? आप आप एक अमीर परिवार से थे या गरीबी में जीवन बीते हैं या बहुत ही ज़्यादा गरीबी में, कैसा था वो जीवन?
ऐसा मैं कोई बनावटी नहीं बोलूँगा कि मेरा काफ़ी गरीबी में जीवन बीता है। मेरे पापा कोर्ट में क्लर्क थे, तो एक जो नॉर्मल मिडिल लोअर मिडिल क्लास की लाइफ बोलते हैं, वैसा लाइफ मैंने जिया है। तो अच्छी जगह पे स्कूलिंग हुआ है और ठीक ठाक मेरी पढ़ाई लिखाई में भी मैं स्कूल में टॉप में रहता था, वन टू थ्री में मेरी पोजीशन होती थी। और बट कहीं ना कहीं आफ्टर टेंथ और स्कूल में स्टार्टिंग से ही मेरा इस फिल्म एक्टिंग को लेके हमेशा से रुझान रहा था। मैंने सेकेंड क्लास में क्लास में फ़र्स्ट प्ले किया था। मैंने उस नाटक को लिखा भी था, मैंने पूरा टीम भी बनाया था और मैंने अपने एनुअल फंक्शन में उसको परफॉर्म किया था। तो वो मेरा पहला स्टेज था सेकेंड क्लास में। तो स्टार्टिंग से ही मतलब वो रहा नाटक करना, परफॉर्म करना, उसमें अवार्ड जीतना, तो ऐसी जर्नी स्टार्ट हुई।
आपको इन सब चीज़ों के बारे में पता कैसे चला कि मुझे एक्टिंग में ही करियर बनाना है? क्योंकि हम अगर यूपी बिहार की बात करें तो यूपी बिहार के जो बच्चे होते हैं, मतलब इतनी चीज़ों की पहुंच वहाँ पर नहीं होती, संचार माध्यम नहीं था पहले, आप जिस वक्त की बात कर रहे हैं, तो आपको कैसे लगा कि मुझे एक्टिंग में ही जाना है?
था ना उसमें हिंदुस्तान टाइम, हिंदुस्तान का रंगोली आता था और दैनिक जागरण का झंकार आता था, जिससे हमें सारी फिल्में खबर मिलती थी और कहीं ना कहीं अपने आप को उस रूप में देख रहे थे कि आप भी मतलब ऑब्वियस था कि एक्टिंग से प्यार था।
इसी फील्ड में मन लगता था, वो बचपन से ही वो, वो उसको ज़्यादा भी इंजॉय करते थे, परफॉर्म करना, स्टेज को लाइक करना। और घर पे पापा पेपर लाते थे हिंदुस्तान, और उसमें सैटरडे को रंगोली आती थी, तो सैटरडे संडे को उसमें आपको bollywood मुंबई की खबरें आती थी, कौन सी फिल्में आ रही है, कौन से एक्टर आ रहे हैं, उनका इंटरव्यू पड़ता था। तो उससे और फिल्म फेयर तो ऑब्वियस फिल्म फेयर तो हमें मिलता ही थे पढ़ने के लिए। तो कैसे मतलब क्रिकेट सम्राट नहीं लेते तो मेरे साथ ही काफ़ी लोग क्रिकेट सम्राट लेते थे, मैं फिल्म फेयर लिया करता था, उसको पढ़ता था, उसको जमा करके सारे पेपर्स के रंगोली झंकार काफ़ी टाइम से रखते थे और उसको बार बार पढ़ना, इंटरव्यू पढ़ना, इंस्पायर होना उससे।
और और घर की दीवारों पर बहुत सारे लोग कटिंग्स लगाया करते थे,
मैं अपने मैं मेरे पास पे एक डायरी होता था और उस डायरी में मैं सब सारा कटिंग्स चिपका के रखता था,
और डायरी आज भी आपके पास है, संभाल कर रखी।
आज भी है मेरे पास में। हाँ हाँ, वो उससे मोटिवेट होना, सबके इंटरव्यूज पढ़ के, तो हमेशा रहा।
लेकिन आपको मंच पर जाने का डर कभी रहा ऐसा कि मंच पर जाएंगे लोग क्या सोचेंगे, खराब एक्टिंग कर?
नहीं, ऐसा कभी कभी नहीं रहा, क्योंकि आप सोच सकते हैं कि जो सेकंड क्लास में ही किसी ने मुझे बोला नहीं था, ना घर से ना स्कूल से कि तुम परफॉर्म करो। मेरे मन से हुआ कि मुझे करना है और मैंने बेरोजगारी नाटक, अब सोचो सेकेंड क्लास का क्या माइंडसेट रहा होगा, मैंने उस समय पे बेरोजगारी नाटक परफॉर्म किया और सब मुझे टीचर्स,
ये आप किस वक्त की बात करें, कौन से ईयर?
ये अगर आप, मैं सेकेंड क्लास में आई थिंक दो हज़ार टू थाउजेंड थ्री में मैंने मैट्रिक किया है, टेंथ पास किया है, तो आप दस साल बैक चले जाएँ तो तीन और ninety three, ninety three, ninety three की बात कर रहे हैं, तो उस समय का छोटा सा बच्चा
नाइन्टी थ्री के आसपास। तब आपने उस बेरोजगारी नाटक को लिखा था।
उस समय, हाँ, उस, उस, उस बेरोजगारी नाटक ऐसा कुछ लिखा नहीं था, मतलब सोचा था और दस मिनट का कॉन्सेप्ट कि ऐसा ऐसा है, और मुझे अभी याद भी नहीं क्या था नहीं था, बट ये याद है कि मैंने बेरोजगारी नाटक लिखा था, डायरेक्ट किया था, परफॉर्म किया था, और उसी के वजह से मुझे सारे स्कूल के टीचर्स जानने लगे थे कि, और सारे बच्चे भी जानने लगे थे, मैंने इतना अच्छा परफॉर्म किया था। उसके बाद से सारे जो भी ग्रुप जो प्ले बनाता था उसमें सब में मुझे रखा जाता था, और मैं हमेशा नोटिसेबल होता था, और मैं उस समय कॉमेडी कैरेक्टर्स काफ़ी अच्छा करता था। तो, तो ऐसा ही रहा, तो इतना ज़्यादा अप्रिसिएशन मिलने लगा। फिर मैंने जब टेंथ किया था, एक्चुअली बिहार से आप टेंथ किसी भी स्कूल से कर लो, इंग्लिश हमेशा कमजोरी होती है। तो फिर दिल्ली जब गया तो वहाँ पे स्पीकिंग क्लास मैंने इंग्लिश स्पीकिंग क्लास ज्वाइन किया, तो वहाँ भी जब आ, सामने आके इंग्लिश की प्रैक्टिस होती थी, वहाँ भी एक्टिंग करने का मौका मिल जाता था। <laughs> तो सारे बच्चे लोट-पोट, मतलब बार बार रिक्वेस्ट करते थे, सर मैम इसको भेजो आप वहाँ पे परफॉर्म करने के लिए। तो I was मतलब जो था काफ़ी यूनिक रहा मैंने, तो मेरे को और कॉन्फिडेंट बढ़ता गया, कुछ तो है मेरे यहाँ मेरे में जो जो लोग बार बार बोल रहे हैं कि तुम इसको रिपीट करने के लिए इसको इसी को लाओ सामने।
मैं स्कूल में जब रीडिंग करता था ना तो बच्चे एक बार मतलब बीच में ही सर बिठा देते थे और मुझे दो बार तीन बार रीडिंग करने के लिए बोला जाता था। तो मेरा थोड़ा कॉमेडी स्टाइल था चलने का, बोलने का, तो थोड़ा हमेशा डिफरेंट रहा मैं। स्कूल में सर पूछते थे कि आ, कौन क्या बनेगा, सारे बच्चे डॉक्टर, तो सब बाकी के इंजीनियर्स। मैंने बोला मुझे नंदन झा बनना है, तो मैंने ऐसा नहीं बोला एक्टर बनना है।
खुद का ब्रांड बनना है।
क्योंकि आपके लिए मजाक हो जाता था कि अगर आप बोलो कि आप एक्टर बनना चाहते हो, हीरो बनना चाहते हो, अरे ये अदना सा लड़का है, इतना बड़ा सपना देखता है, तो मैं नंदन झा बोलता था, नहीं नंदन झा बनना है।
बिल्कुल।
तो हाँ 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 हाँ, मुझे एक अपना अपना आइडेंटिटी बनाना है।
जो मैं हूँ वही बनना है, लेकिन कुछ अलग बनना है उस बिल्कुल, खुद की ब्रांडिंग कर।
हाँ, मुझे अपने नाम से जाना जाए, ऐसा मुझे बनना था। तो तो इसी तरह से स्कूलिंग तो ये नॉर्मल सा
जब आप अपने गांव से दिल्ली पहुँचे तो दिल्ली आप एक्टिंग सीखने पहुँचे थे?
नहीं, दिल्ली नॉर्मल क्या होता है कि एक्टिंग के लिए मतलब वो हिम्मत ही नहीं जुटा पाया था कि वो एक्टिंग के लिए घर वालों से बोले और उसके लिए दिल्ली निकले। तो ऑब्वियस पढ़ाई आगे का प्लस टू कर लिया था वो वहाँ अपने बिहार से, फिर दिल्ली में आगे का ग्रेजुएशन करने के लिए निकला था। वहाँ मैंने डी यू में एडमिशन लिया और साथ में पढ़ाई चली। तो बट अपना क्या होता है, अपने यहाँ काफ़ी लोग मतलब जब दिल्ली और मुंबई आते हैं तो अपनी इंग्लिश को अच्छा करने के लिए स्पीकिंग क्लासेस ज्वाइन करते हैं। मैंने भी सेम, मुझे आगे एम बी ए करना था तो उस पर्पज़ से मैंने इंग्लिश स्पीकिंग क्लासेस ज्वाइन कर लिया। और वहाँ पे जब बोलने के लिए लोग सामने बुलाते थे तो उसमें भी मेरा काफ़ी अप्रिसिएशन होता था, काफ़ी मज़ा आता था।
आपने इंग्लिश स्पीकिंग क्लासेस ज्वाइन किया, क्या वाकई में क्लासेस ज्वाइन करने से इंग्लिश इम्प्रूव होती है? ये आप सच सच बताइए।
आज अगर आप मुझसे पूछोगे ना तो अगर आपको अपनी इंग्लिश इंप्रूव करनी है तो सबसे अच्छा है आप hollywood movies सबटाइटल के साथ में देखें, बुक्स और न्यूज़पेपर पेपर का रीडिंग करें तो ज़्यादा वो हेल्पफुल होगा रादर देन क्लासेस वगैरह से उतना फ़ायदा नहीं होता। बट क्या होता है कि इन्वायरमेंट होना चाहिए होता है कि जो जो आपको बोलने का मौका मिले। It's all about the practice. आपको कोई साथ में बोलने वाला मिलेगा तो आप इम्प्रूव कर सकते हैं। तो ऐसा नहीं है कि आप क्लासेस जाके कुछ
मतलब वहाँ से आपको कुछ खास फ़ायदा नहीं हुआ क्लासेस ज्वाइन करके?
कुछ ऐसा खास कि हाँ खास फ़ायदा ऐसा जो बोलोगे तो ऐसा कुछ ऐसा नहीं।
अब ग्रेजुएशन के बाद आप सीधे दिल्ली से मुंबई चले आए।
उसके बाद में मैंने वहाँ पे ग्रेजुएशन किया, फिर मैंने एम बी ए कंप्लीट किया, मीडिया मैनेजमेंट कोर्स किया मैंने। फिर जाके कहीं ना कहीं जॉन अब्राहम का इंटरव्यू पढ़ा मैंने कि वो वो भी मतलब मीडिया मैनेजमेंट कर रखा था, फिर एड एजेंसी में जॉब करता था क्लाइंट सर्विसिंग में। तो मैंने भी सोचा कि ऐसे ही क्यों ना रास्ता बनाए कि घर वाले भी खुश और अपना जॉब भी मिल जाएगा और ऐसे करके फिर अपना मुंबई का रास्ता मेरा भी क्लिक होगा और मैं भी कुछ ऐसा बन जाऊंगा। तो ये सोचा और मैंने भी मीडिया मैनेजमेंट किया। फिर वहाँ पे एड एजेंसी में जॉब भी करने लगा। बट मेरे को बड़ा बोरिंग सा लगता था कि सुबह टाइम टेन ओ क्लॉक पे पहुँचो और सात बजे पैकअप, वहाँ जॉब ख़त्म होगा और वही बोरिंग सा जॉब करना कि हाँ मतलब नहीं तो ई एम आई पे गाड़ी ले लो, फिर उसको भरते रहो, फिर घर ले लिया उसको भरते रहो, तो कहीं ना कहीं आप बंधे हुए लग रहे थे।
कोल्हू के महल जैसी ज़िंदगी। हम्म।
वो अब वो मज़ा ही नहीं रहा, मुझे ऐसा लाइफ जीना ही नहीं था कि मुझे किसी टाइम फ्रेम में आ, किसी के ऑर्डर इंस्ट्रक्शन पे जीना था, ऐसा था ही नहीं। तो फिर मैंने अपने रास्ते बनाए और मतलब तरीके निकाले कैसे मुंबई जाएं, कैसे करें। और फिर जाके मैंने एक गाँव वाला ही था जो मस्जिद बंदर एक जगह है मुंबई में, तो वहाँ पे वो क्या करते थे, वो ऑफिस था, तंग सा गंदा सा ऑफिस था, और ऑफिस मैंने उनको वहाँ बिताया तो गंदा नहीं बोलना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो उसने क्या करता था, डेस्क होता था, उस पर कंप्यूटर होता था दिन के टाइम में, शाम होते ही उसको नीचे करते थे, उस पर सो जाते थे और सुबह उसका मालिक आठ बजे आ जाता था कि उसे ये ना पता चले कि हम लोग यहाँ पे रुके हुए हैं, हम यहाँ पे रुके हुए हैं, तो हम लोग सुबह सुबह ही सात बजे वो निकल जाते थे वहाँ से। Film film city
कितनी जगह थी जहाँ पर आप सोते थे
I think दो सौ स्क्वायर फीट का जगह रहा होगा।
और कितने लोग सोते थे वहाँ पर?
वहाँ पे हम लोग तीन लोग सोते थे।
तीन लोग सोते थे।
हाँ, तो दो लोग तो एम्प्लॉय थे वहाँ के और एक हम होते थे। ऐसे करके मेरा सिक्स मंथ का टाइम बीता। तो सुबह सात बजे ही आप फिल्म सिटी चले जाते थे, कहाँ किससे मिले, कोई काम इस फील्ड में दे दें, तो ऐसे करके भटकना शुरू हुआ। फिर जाके ऑडिशन देना भी स्टार्ट किया। तो बट I realise कि मुझे अपने आप पे काम करने की ज़रूरत है, क्योंकि जब मैंने लोगों को देखा और अपने आप को फील किया कि ये जो ऑडिशंस देना भी सही नहीं है, दो तीन साल अपने आप पे काम कीजिए फिर आपको ऑडिशन देना चाहिए। बट वो आपकी घर की कंडीशंस नहीं थे कि आप आराम से यहाँ पे घर थिएटर ज्वाइन करो या Acting क्लासेस ज्वाइन करो और आप घर से पैसा देते रहो। फिर मैंने डायरेक्शन या प्रोडक्शन में जॉब ढूंढना स्टार्ट किया और फिर ऐसे फिल्म सिटी पर।
अच्छा, जब आप मुंबई रहते थे तो पैसे आपके पिताजी भेजा करते थे या आप यहाँ से भेजते थे उन्हें?
नहीं नहीं नहीं, जब स्टार्टिंग में वापस मुझे पापा का सपोर्ट मिला और फिर धीरे धीरे जो डायरेक्शन और प्रोडक्शन का काम करके धीरे धीरे अपना खर्चा निकलते रहा।
हम्म। एक मेंटल प्रेशर वो भी रहता होगा कि मैं मुंबई में हूँ, ग्रेजुएशन हो गया, सब कुछ हो गया, लेकिन पैसे भी मैं पापा से ले रहा हूँ।
ग्रेजुएशन नहीं, एमबीए कर लिया, आपने प्रोफेशनल पढ़ाई कर लिया और उसके बावजूद खुद में अच्छा नहीं लगता कि आप पापा के पैसे से रेंट दे रहे हो, अपने खर्चे निकाल रहे हो, तो अपने आप में बड़ा बुरा सा फील होता था। फिर मतलब साल दो साल मुझे अपना अर्निंग करने में लग गया, तो फिर जाके जो छोटा मोटा अर्निंग से अपने खर्चे निकलने लगे। तो काफ़ी स्ट्रगल किया मैंने यहाँ पे रहने का, एक सही गाइडलाइन का, क्योंकि यहाँ पे एक सही गाइडलाइन करने वाले आपको नहीं मिलते।
हम्म।
सारे इंस्टीट्यूट वगैरह भी जब स्टार्टिंग में घुमा तो दो मंथ तीन मंथ में एक्टर्स बना रहे हो, तो मैं सोचा दो तीन मंथ में आदमी बोलना नहीं सीखता, एक्टर कहाँ से बन जाएगा। और वैसा एक्टर जिससे आप करोड़ों रुपया कमाते हो, इतना नेम फेम, इतने करोड़ों ऑडियंस देखने के लिए आते हैं, वो एक्टर तीन मंथ में कैसे बन सकता है, चार मंथ में कैसे बन सकता है? तो वो मुझे तो बड़ा गड़बड़ लगा ये। तो जब मैंने ये सारा कुछ ऑब्जर्व किया या मेरे साथ में जो लोग रहते थे सब आए, तो कोई मतलब ऑडिशंस दे रहे हैं प्रॉपर अपने आप पे कोई काम नहीं कर रहा है। They are working hard to get auditions, उन्हें काम पाने की हड़बड़ी है, पर अपने आप पे काम करने की, अपने क्राफ्ट पे काम करना
एक मेंटालिटी ये भी हुआ करती थी पहले के लोगों की कि जिम जाकर बॉडी बना लेंगे तो फिल्मी दुनिया में एंट्री मिल जाएगी। ये उस वक्त में क्या सच में ऐसा हुआ करता था कि एक आपके अंदर एक्टिंग का भी गुण होना चाहिए था?
नहीं। इस वक्त ये जो ऐसा ही है कि लोगों को लगता है कि जिम जाने से अगर वो गुड लुकिंग है तो एक्टर हीरो बन जाएंगे। कोई अपने क्राफ्ट को लेके कंसर्न नहीं है कि क्राफ्ट ही एक्टिंग के लिए एक्टिंग करना पड़ता है। अगर एक्टिंग है तो बाकी चीज़ें हो जाएंगी, बट मोस्टली लोग यहाँ पे डांस और अपने बॉडी बिल्डिंग पे फोकस करते हैं, जो अनफॉर्चुनेट है। तभी आप देखो bollywood में कितने दस गिन के एक्टर्स जो अच्छा काम कर रहे हैं ओ टी टी प्लेटफॉर्म पे या फिल्मों में, क्योंकि फर्स्ट थिंग फर्स्ट थिंग क्या है कि हमारा कंसर्न एक्टिंग वो होता है कि हम गुड लुक हैं या हमारी अच्छी बॉडी है तो आप एक्टर बन जाओगे, बट ऐसा नहीं। और बाकी लोग क्या है, तीन मंथ में एक्टर
सही कह रहे हैं आप। यहाँ तक कि यहाँ तक कि आप देखिए मनोज वाजपेयी जैसे इतने महान अभिनेता, उन्होंने भी एक्टिंग सीखी है।
अब एक्टिंग सीखा है और इतने साल अपने आप को अपने क्राफ्ट पे इन लोगों ने इतना काम किया है। तो मेरा मानना है कि देखो इस फील्ड में फाइव परसेंट लोग ही सक्सेस होते हैं, और मैं ये दावे के साथ बोलता हूँ कि फाइव परसेंट लोग ही डिजर्व भी करते हैं। फाइव परसेंट लोग ही है जो अपने क्राफ्ट को लेके कंसर्न है, अपने क्राफ्ट पे काम करते हैं, उनके अंदर ऑनेस्टी है, डिसिप्लिन है, डेडिकेशन है। क्योंकि ये एक्टिंग फील्ड जो आपको इतना कुछ देने वाला है, आपकी चेहरा पूरे करोड़ों लोग जानते हैं आपको, आपके चेहरे से करोड़ों पैसे कमाते हो, करोड़ों आपके फॉलोअर्स होते हो। हाउ कैन यू एक्सपेक्ट कि तुम्हें ये इतनी आसानी से मिल जाए? एक डॉक्टर, एक इंजीनियरिंग की पढ़ाई करने के लिए आप चार साल पाँच साल लगाते हैं, उसके बाद में जॉब में आप इतना घिसते हो तब जाके एक अच्छे लेवल में पहुंचते हो। बट एज एन एक्टर जहाँ से इतना कुछ आपको मिलता है, आप चाहते हैं कि तीन मंथ चार मंथ ऐसे ही मिल जाए। बहुत लोग तो ऐसे ही आते हैं, ऑडिशन देना स्टार्ट करते हैं।
हाँ, ये चीज़ें मैंने यहाँ पर देखी हुई है। आप चाहे लोखंडवाला आराम नगर की बातें कर लीजिए, आप किसी रेस्टोरेंट में बैठे हैं तो ऐसे भी बहुत सारे लोग मिलते हैं जो बाहर से आए हुए लोगों को थोड़ा बेवकूफ़ बनाते हैं कि आप पैसे दे दो, इस फिल्म के हीरो आप ही हैं, आपकी शक्ल अच्छी है, आपसे बस पैसे इन्वेस्ट करने हैं, आपको हीरो बना दूंगा।
हंड्रेड परसेंट। और मेरा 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 जो ये प्लेसिंग ड्रीम्स मैंने स्टार्ट किया तो इस इनके रीजंस यही रीजंस थे।
बहुत धोखाधड़ी होती है,
मैंने इसलिए स्टार्ट नहीं किया कि चलो लाइफ में कुछ नहीं हो रहा है तो चलो एक अपना ये बिजनेस पर्पज से इसे स्टार्ट कर ले, तो ये मेरा रीज़न ही नहीं था। मैंने जब देखा कि लोग यहाँ पे ऑडियंस के नाम पे, फेक कार्ड बनाने के नाम पे बेवकूफ़ बना रहे हैं, नए नए बच्चे, गरीब घर के बच्चे, और कैसे कैसे ज़मीन बेच के उसके फादर पैसा देते हैं और उसका वो कार्ड बनाने, गलत जगह पे एक्टिंग सीखने, तीन मंथ में एक्टर बनने के चक्कर में बर्बाद कर देते हैं। फिर उनके पास में एक अच्छा खासा पैसा चला जाता है, फिर कुछ ऑप्शन ही नहीं बचता।
बर्बाद हो जाता है।
तो जब इन चीज़ों को देखा तो मुझे लगा सच में एक ऐसा प्लेटफॉर्म होना चाहिए जहाँ पे लोगों को सही गाइडलाइन किया जाए।
बाकी चीज़ें हो जाएंगी। अगर आपको एक सही गाइडलाइन मिल जाएगी, आप ऐसे करके इनसे मिलके आपको सक्सेस मिल सकता है, तो आपका लाइफ बड़ा आसान हो जाता है। अगर
बिना एक्टिंग सीखे कितने लोग एक्टर बन सकते हैं और कितना सक्सेस मिलेगा?
देखो देखिए आप एक्चुअली क्या होता है कि एक प्रैक्टिस है, आप बॉडी जो है आप घर पे ही बना सकते हैं, आप ना खुद से भी डिप्स मार के पुशअप करके पुलअप करके बॉडी बना सकते हैं। बट क्या होता है, एक जिम में जाते हो तो एक ट्रेनर होता है, एक माहौल मिलता है, और एक आप में क्या, आपकी क्या कम है उस पर ज़्यादा काम करके तो उसको और अच्छा बनाते हो। तो इसीलिए एक Acting Class करके एक ट्रेनर अगर हो तो आपको अच्छे से गाइडलाइन कर सकता है। तो तो यही होता है।
और एक्टिंग सीखने के बाद कितना परसेंट चांस होता है कि वो उसे फिल्मी दुनिया में सक्सेस मिल जाएगी?
देखिए क्या होता है, एक्टिंग सीखना इम्पोर्टेंट नहीं है, उसकी it's like a practice. Virat Kohli कितना भी अच्छा क्रिकेटर है बट वो सुबह उठ के प्रैक्टिस करना छोड़ दे तो सब वो बेकार हो जाएगा। तो ये आपका डेली बेसिस पे प्रैक्टिस करना होता है। आपने एक चीज़ सीखा, एक प्रोसेस सीखा, उस प्रोसेस के प्रैक्टिस डेली बेसिस पे होना चाहिए, तब जाके आप परफेक्ट बने रहेंगे। ऐसा नहीं कि आपने एक टाइम पे काफ़ी एनर्जी डाला उसके बाद में छोड़ दिया कि अरे ऐसे ही हो जाएगा, ऐसा नहीं।
उस माहौल में होना होता है। जैसे बहुत सारी कहानियाँ हम सुनते हैं कलाकारों की कि कहते हैं कि इस रोल के लिए उन्होंने एक महीने अपने आप को कमरे में बंद कर दिया, उन्होंने जाके जैसे धारावी के स्लम उनके ऊपर कुछ फिल्म कर रहे हैं तो वहाँ के लोगों के साथ जाकर रहना सीख रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें जैसे बोलचाल की भाषा आपको उसमें उतरना ही पड़ता है।
हंड्रेड परसेंट, क्योंकि अगर आप एक ऐसा परफॉर्मेंस करना चाहते हैं जो लोग लंबे टाइम तक देख सके, तो आपको वैसा डेडिकेशन देना ही पड़ेगा। आज रामायण या महाभारत जो पुराने बने उनकी क्यों हम बात करते हैं, क्योंकि वो डेडिकेशन उन लोगों ने दिया है, उस तरह का मतलब वो डेडिकेटेड होकर डायरेक्टर ने शूट किया है, तब जाके आज भी उसको अप्रिसिएट करते हैं, आज भी हम देखना पसंद करते हैं। तो वापस जहाँ आप डेडिकेशन नहीं देखेंगे, जो बॉडी आप एक चार साल पाँच साल के लंबे एक्सरसाइज के बाद में बनाते हैं और जो सिक्स मंथ में आप सप्लीमेंट खा के बनाते हैं, उन दोनों में डिफरेंट देखने के साथ ही पता चल जाता है। तो एक सब process, long time process, not a short short term things कि आपने आए आया और ऐसे ही हो गया। ये काफ़ी डेडिकेशन चाहिए, काफ़ी डिसिप्लिन चाहिए।
अच्छा, जब आप मुंबई आए थे, बात बीच में अधूरी रह गई, जब आप मुंबई आए थे तो आपने पहली जॉब क्या की थी, पहली नौकरी क्या मिली थी आपको?
फर्स्ट थिंग क्या होता था, मुझे जब इस फील्ड में सब आए यहाँ पे तो खर्च ही करने थे, पापा के पैसा खर्चा करने में अच्छा लगे नहीं, और तो मैंने ना और यहाँ पे काम मिल नहीं रहा था। फिर मैं ट्रेडमार्क बनाने वाली कंपनी, जो कंपनी को ट्रेडमार्क बनाती है टी एम देख, तो उस कंपनी में मैंने दस फिफ्टीन थाउजेंड सैलरी पे ज्वाइन किया था मैंने।
जी जी हाँ।
तो बट वो वही जो दिल्ली में कर रहा था वैसा जॉब तो करना नहीं था, बट मजबूरी ऐसी हो गई कि मुझे करना पड़ा, कि कुछ यहाँ पे अपॉर्चुनिटी मिल नहीं था, मिल नहीं रहा था। बस चार तीन चार मंथ करने के बाद में मुझे एक तुरंत सीरियल में काम मिल गया और मैंने उसमें करियर स्टार्ट कर लिया। फिर काम किया, बट सीरियल में मज़ा आया नहीं, क्योंकि घर बैठे मैं अपनी सिस्टर को बोलता था यार क्या बोरिंग सा सीरियल देखते रहते हो। फिर उसमें काम करना मुझे कैसे अच्छा लगता, मुझे फिल्मों में मज़ा आता था। फिर वहाँ पे आसपास जो फिल्मों का सेट लगा होता था उसमें घुस जाते थे, देखते थे कैसे शूट हो रहा है, तो काफ़ी इंस्पायरिंग लगता था फिल्मों का माहौल। तो मुझे अब फिल्म करना था, तो अब फिल्म की तरफ तरफ सोचने लगा। फिर मैंने सत्याग्रह मूवी में आ, काम किया, जब प्रोडक्शन असिस्टेंट मैंने वहाँ पे काम किया। तो उसकी भी बड़ी अजीब सी कहानी है। सत्याग्रह सत्याग्रह मूवी मेरे यहाँ चाइल्डहुड फेवरेट, मतलब अभी फेवरेट अमिताभ बच्चन थे, अजय देवगन थे, अजय देवगन, करीना कपूर, मनोज बाजपेयी, इतने महारथी थे इस मूवी में। तो मुझे ये करना था, न, कोई जुगाड़ नहीं था, कोई मेरे जानने वाले नहीं थे, कोई रेफरेंस नहीं था, बट इस मूवी में मुझे काम करना था, मुझे एक्सपीरियंस करना था कि क्या क्या प्रोसेस है मूवी मेकिंग का। तो फिर मैंने काफ़ी अलग तरीके से अप्रोच करके मैंने इस फिल्म में अपना आ, काम
इतने बड़े बड़े कलाकारों को जब आपने पहली बार देखा तो आपको क्या अंदर से क्या फील आ रहा था?
जब देखा तो बड़ा नॉर्मल सा लगा कि हम आपको भी वैसा उस, उस तरह का महान बन सकता है, बट डिफरेंट भी होता है, डेडिकेशन, डिसिप्लिन और लगे रहना इंपॉर्टेंट होता है। जो वो लोग हैं वो मतलब उनमें हम में भी अंतर होता है, वो डेडिकेटेड हैं, डिसिप्लिन है, तभी आज उस लेवल पे हैं। अपने क्राफ्ट को लेके काफ़ी कंसर्न है, वो अपने क्राफ्ट पे काम करते हैं।
आपका एक वीडियो भी वायरल हुआ था, आप स्टूडियोज़ के बाहर खड़े थे, कुछ इंटरव्यू वायरल हुआ था, वो क्या था इंटरव्यू?
वो बेसिकली क्या था ना, इंडिया न्यूज़ में वालों ने मुझे कांटेक्ट किया था कि आप जो यहाँ पे लोग एक्टर बनने आते हैं, डायरेक्टर बनने आते हैं, तो उनका कैसा स्ट्रगल होता है, तो उस तरह का एक वो वो बनाना चाहते थे, document Documentary type के बनाना चाहते थे।
documentary type.
तो उसी में उन्होंने एक, जैसे आज इतनी चीज़ों को लेके आपसे बात हो रही है, तो उसमें मुझे जैसे राज के स्टूडियो के सामने में आ, मुझे बोला कि ऐसे ऐसे आप बोल के बताइए, तो जनरली वो हमने किया वो इंडिया न्यूज़ के लिए कि आप कैसे लोग स्ट्रगल करते हैं इस फील्ड में, वही था।
अच्छा, आप फिल्मी दुनिया से इतने करीब में हैं, फिल्मी दुनिया का आम जनता के जीवन पर क्या असर पड़ता है, कैसी फिल्में बननी चाहिए?
फिल्मों से आप काफ़ी इंस्पायर होते हैं। वैसे जैसे मैं भी कभी किसी हीरो अक्षय कुमार की तरफ बनना चाहता था, तो बहुत सारे लोग जैसे रणबीर कपूर की तरफ बनना चाहते हैं, बट रणबीर कपूर एनिमल जैसे मूवी करते हैं, तो जो आई थिंक आप एडल्ट सिनेमा को आप कट करते हैं, इस ओके वो नहीं भी करे तो चलेगा, बट आप ऐसे एनिमल जैसी मूवी बना रहे हैं, लोग आपको फॉलो करते हैं, आप ऐसे खून खराबा दिखा रहे हो, और तो क्या बताऊँ मैं, मैं मैंने इस बात से काफ़ी दुखद हूँ कि आप अपने जब रोल मॉडल रोल मॉडल को ऐसे मूवी देखते हो, करते हुए देखते हैं, और कहीं ना कहीं लोग इससे इंस्पायर हो रहे हैं, इस ऐसे फिल्मों को इतना अप्रिसिएशन मिल रहा है जो हमारे सोसाइटी के लिए, हमारी कंट्री के लिए काफ़ी दुखद है।
मतलब आपको लग रहा है कि लोग सीखते हैं ऐसा कि मर्डर करना बहुत आसान काम है, अच्छी चीज़ है।
कहीं ना कहीं आपके दिमाग पे कहीं ना कहीं अच्छा चीज़ भी आप हाँ, कहीं ना कहीं आप अगर अच्छी चीज़ें फिल्में से, फिल्मों से सीखते हैं, कहीं आपके बैक ऑफ माइंड में वो असर डालता है कि आप ऐसा जब आप उनको अप्रिशिएट कर रहे हो, ऐसे सिनेमा को दो बार तीन बार जाके देख रहे हो, कहीं ना कहीं वैसा आप बनना चाहते हैं या उस तरह की फीलिंग आप अपने आप को दे रहे हो। क्योंकि लास्ट मंथ मेरे फैमिली में ऐसी घटना घटी जो एक अपने सगे भतीजे ने अपने चाचा को आ, आ, मतलब और अपने उनकी माँ को गोली मार के आ, मार दिया। तो ये लोग ये सब कहाँ से आ रहा है, ये सब चीज़ें हो कहाँ रही है? लोगों के पास रिवॉल्वर आ रहा है, गन रख रहे हैं। तो क्योंकि मैंने अपने फैमिली में इस चीज़ को झेला है, तो शायद अगर नहीं झेलता तो मैं इस चीज़ को फील नहीं करता और फिर मैं अप्रिशिएट करता कि एनिमल जैसी फिल्में बननी चाहिए, बट नहीं बननी चाहिए। कहीं ना कहीं आपको रणबीर कपूर इतने लोग फॉलो करते हैं, आपको ऐसा अगर फिल्म करते हुए देखते हैं तो कहीं ना कहीं आप गलत कर रहे हैं। सब कुछ पैसा नहीं होता और पैसा ही सक्सेस नहीं होता है। आप तीन सौ करोड़ चार सौ करोड़ आप फिल्में कर दिया, बार सुपर स्टार, ऐसा नहीं होता है। पर आप समाज को जो आपसे लोग जुड़े हुए हैं उनको गलत मैसेज दे रहे हैं, आप देश को गलत दिशा में लेके जा रहे हैं। ये मैं रणबीर कपूर के लिए भी बोलता हूँ, उसके जो डायरेक्टर हैं उनके लिए बोलता हूँ। Money making is not everything, सब कुछ पैसा कमाना नहीं होता है।
असर होता है। जैसे देखिए बहुत सारे जो कलाकार होते हैं वो पान मसाला का विज्ञापन करते हैं, तो आप सोचिए कि कितने ही लोग जो आम जनता है उनको लगता है कि अगर ये सेलिब्रिटी मेरा खा रहा है तो कुछ तो बात होगी, जबकि वो खाता नहीं है वो सेलिब्रिटी, वो सिर्फ विज्ञापन कर रहा है, पैसे ले रहा है। और आम जनता को लगता है कि ये खा रहा है मैं खाऊंगा तो कूल लगूंगा, और इसके चलते लोग कैंसर का शिकार हो रहे हैं।
हंड्रेड परसेंट हंड्रेड परसेंट हंड्रेड परसेंट आपको मैं, मेरी मदर इन लॉ है, वो रजनीगंधा खाती थी और उन्हें माउथ कैंसर हुआ और काफ़ी गंदा तरीके से उनका ऑपरेशन किया गया और काफ़ी बुरे तरीके से भी सर्वाइव कर रही हैं। तो बड़ा कूल सा लगता है। ये बोल देते, ये आसानी से बोल देते हैं, अरे मैंने उसका इलायची का तो विज्ञापन किया, मैंने रजनीगंधा का गुटखा का थोड़ी विज्ञापन किया है। तो आप जहाँ हमारे ये फुटबॉल की जो रोनाल्डो हैं, वो कोका कोला उनके सामने होता है, उसको फेंक देता है वो। तो और हमारे एक्टर्स गुटखा को प्रमोट कर रहे हैं, हमारे क्रिकेटर्स ये आ, क्या बोलेंगे जुआ जैसे ड्रीम इलेवन चीज़ों को प्रमोट कर रहे हैं।
जुए को प्रमोट।
वो हमारा देश, हमारे ये आइडियन कहाँ हमें लेके जा रहे हैं? कुछ तो एथिक्स एथिक्स होना चाहिए, कुछ तो मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए आपको देश और समाज को लेके। आप गुटखा मतलब आप देखो हॉस्पिटल में, टाटा हॉस्पिटल में जाके देखिए कितने लोग मुँह कैंसर से जूझ रहे हैं, और आप उस रजनीगंधा और इन इन गुटखों का आप ऐड करते हैं।
बिल्कुल आप चले जाइए, आप डिप्रेशन के शिकार हो जाएंगे।
मतलब एवरीथिंग मनी नहीं होता है, कुछ आपकी जिम्मेदारी होती है। कोई सीखे तो आ, मैंने ये सारा हीरो हीरोइन को अनफॉलो करके मैंने रोनाल्डो को फॉलो किया कि क्या करे जे उसने थम मतलब वो को, कोक की बोतल को फेंक दिया उसने। जहाँ वो कोक की बोतल को बाइकआउट करता है, यहाँ हम गुटखा और ये जुआ जैसी चीज़ों को नहीं बोल पा रहे हैं, हमारे सेलिब्रिटी इनको इंडोर्स कर रहे हैं, कहीं तो काफ़ी गलत है।
हाँ।
मतलब मनी is everything होता जा रहा है।
लेकिन आप भी फिल्मी दुनिया से ही कहीं ना कहीं टच हैं, आपका इंस्टीट्यूट इतने सारे कलाकारों को आगे बढ़ा रहा है, उसी इंडस्ट्री में जा रहे हैं, तो आप जब एक्टिंग आपके इंस्टीट्यूट से लोग सीख कर निकलते हैं तो क्या गाइड करते हैं आप उन्हें, कैसा लाइफ जीना चाहिए उन्हें?
ये फर्स्ट थिंग मेरा इंपॉर्टेंट होता है कि आप अगर मेरे यहाँ कोई भी आता है कि आप अच्छा एक्टर बनिए। अच्छा एक्टर बनेंगे तो आप किसी रेफरेंस और किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं होती है, आपको ऑडिशन से ही, अच्छा ऑडिशन से ही आपको काम दिलाता है। सीधे सी बात है, जैसे आप एक कास्टिंग डायरेक्टर और मैंने अपने स्टूडेंट को रेफ़र किया, बट मेरा स्टूडेंट अच्छा परफॉर्म ऑडिशन नहीं है उसका, या आपके रोल में सूट नहीं कर रहा है, या कैमरा के सामने नेचुरल नहीं लग रहा है, बट एक दूसरा ऐसे ही आपको कोई भेजता है अपना, और बट उस वो काफ़ी अच्छा एक्टर आपको दिख रहा है, ऑडिशन अच्छे, तो ऑब्वियस उसको आप कास्ट करेंगे।
हाँ। हाँ।
तो जेन्युइन सी बात है, कोई भी आपको कास्ट आपके परफॉर्मेंस के बेसिस पे करता है, ना कि आप उसके जानने वाले हो, क्योंकि उनको अपनी चीज़ ये ऑडियंस के लिए बनाना है। और वाकई में ये ऐसा होना चाहिए, क्योंकि एज ए कास्टिंग डायरेक्टर अगर आप किसी डिजर्विंग को ना लेके किसी अपने जानने वाले को ले रहे हैं तो कहीं ना कहीं आप पाप कर रहे हैं।
आप नेपोटिज्म की बात कर रहे हैं।
यस, अगर आप ये कैसा कर रहे हैं तो ये कहीं ना कहीं एक पाप है, क्योंकि आप ऑडियंस के लिए एक एंटरटेनमेंट बना रहे हैं, तो आपको जो बेस्ट है उनको सेलेक्ट करना चाहिए, ना कि आपको जानने वाला है तो उनको ले रहे हैं। तो कहीं ना कहीं ये और उसी का रिजल्ट आप अभी देख रहे हैं कि किस तरह धड़ल्ले से हमारी फिल्में फ्लॉप हो रही हैं, आपको अपने कंटेंट बाहर से लेने पड़ रहे हैं, तो कहीं ना कहीं तो कुछ तो प्रॉब्लम है।
मतलब आउटसाइडर के अंदर कितना भी टैलेंट हो, कितनी अच्छी भी एक्टिंग करती, करता हो या करती हो, या कितनी भी अच्छी गायकी करता हो, लेकिन अगर उसका पहचान नहीं है अंदर तक तो उसे बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करना पड़ता है।
ये तो ऑब्वियस है कि आपकी जान पहचान नहीं है तो काफ़ी स्ट्रगल करना पड़ेगा, बट अल्टीमेटली अगर आप में दम है, आप लगे रहेंगे तो आपको मुकाम मिलेगा। क्योंकि कुछ बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं और ऐसे लोग हैं तभी जैसे बहुत सारे एक्टर्स नॉर्मल बैकग्राउंड से आके, जैसे कार्तिक आर्यन की बात कर ले तो ये मतलब उसमें पंकज त्रिपाठी की बात कर ले तो अगर उनमें टैलेंट है तो आए दिखे, कोई उनको रोक नहीं सका, सन को कोई चमकने से रोक नहीं सकता है, वो जरूर बादल आएगा उसको रोक के रखेगा, बट अल्टीमेटली सन चमकेगा।
कार्तिक आर्यन की बात कर लीजिए, आपके बिहार से पंकज त्रिपाठी जी हैं,
बट आपको उतना पावरफुल बनना पड़ेगा, आपको नॉर्मल लोगों से ज़्यादा एनर्जी डालना पड़ेगा।
आप भी फिल्म इंडस्ट्री से हैं, पंकज त्रिपाठी जी भी फिल्म इंडस्ट्री से हैं, आप दोनों बिहार से हैं, क्या आपका कभी मिलना हुआ है उनसे?
पंकज जी में मैं अपने एक दोस्त के शादी में ना पंकज जी के साथ में काफ़ी मस्ती की थी, मतलब उसके बाराती में हम लोग शामिल थे।
बिहार की बात कर रहे हैं आप, दिल्ली।
नहीं, दिल्ली में एक मे, मेरे फ्रेंड की शादी थी और दिल्ली में दिल्ली से बारात जाने वाला, दिल्ली से एक होटल से दूसरे होटल जाना था, वेन्यू पे जाना था। पंकज जी हम लोग साथ में, और मैंने उनको गर्दन पे उठाया था।
<laughs> जो उसमें आके तो वहाँ पे हमारा मिलना हुआ था।
कैसा उनका व्यक्तित्व कैसा?
काफ़ी नॉर्मल आदमी पंकज इज़ वेरी जेन्युइन और काफ़ी डाउन टू अर्थ, और आपका कहीं ना कहीं ऐसा जेन्युइन होना और डाउन टू अर्थ ही आपको आगे बढ़ाता है, क्योंकि एज एन एक्टर तो आपको काफ़ी सोल आपका अच्छा होना चाहिए और काफ़ी डाउन टू अर्थ।
हाँ, जैसे कुछ इंटरव्यू में हमने देखा है कि आज भी अप, अपने बंगले में वो अपने घर में खटिया वगैरह रखते हैं जो गांव देहात में इस्तेमाल होती है।
हाँ, क्योंकि कोई भी आदमी अगर ज़मीन से जुड़ा हुआ है तो और अपने चीज़ों पे प्राउड है तो ऑब्वियस करेगा। मज़ा वो खटिया में ही और नीचे सोने में ही है, बाकी वो बेड ये सब तो दिखावा है।
नहीं, सही कह रहे हैं। अभी तो वो कुछ टाइम पहले वो
तो जितना आप ज़मीन से जुड़े रहेंगे तो असली मज़ा उसी में है। बाकी तो ये सारा लग्जरी हमने ऐसे ही बना दिया है। आप अगर अगर याद करें तो ज़्यादा मज़ा तब आता था जब हम एंटीना घुमा घुमा के टीवी देखते थे।
बिल्कुल बिल्कुल
अभी तो मज़ा नहीं आ रहा, अभी तो मेरे नेटफ्लिक्स पड़ा है उस लेकिन बट देख ही नहीं पाते, समय ही नहीं आता है, इसको इंजॉय भी नहीं कर पाते आप, सच्चाई बात।
समय नहीं है, ऐसा नहीं लगता मतलब कभी कभी आपके मन में फील नहीं होता कि सब कुछ छोड़ो यार, गांव चलो, गांव की ज़िंदगी बहुत बेहतरीन है?
देखिए ऐसा नहीं है, एक जो मैंने ये स्टार्ट किया था तो कहीं मैंने ऐसे मैंने इसलिए स्टार्ट किया था, एक कॉज था। अगर मैंने उससे एक जिम्मेदारी लिया है कि जो जो मेरे जैसे लोग आए, जो एक ड्रीम जो आ, को लेके आते हैं, तो उनको एक सही गाइडलाइन मिले, सही ट्रेनिंग मिले और एक सही प्लेटफॉर्म, तो ये काफ़ी बड़ा कॉज है। और मैं उन लोगों के लिए खड़ा होना चाहता हूँ जो मेरे जैसे लोग स्ट्रगल करने के लिए यहाँ पे आते हैं, तो इस कॉज को मैं नहीं छोड़ सकता।
आप कॉज की बात कर रहे हैं कि आपके जैसे जो गरीब घरों से आए हैं, जो कुछ बनना चाहते हैं फिल्म इंडस्ट्री में, किस तरह की हेल्प करते हैं आप उन्हें?
यस, हाँ हाँ, उनको मेरा मेरा जैसे मेरे इंस्टीट्यूट में आता है तो मेरा ये पर्पस नहीं आता है कि मुझे वो ज्वाइन करे या मेरे यहाँ कोर्स करे, ये कदापि मेरे दिमाग में नहीं होता। मुझे ये होता है उसको देख के समझ के मैं उसे एक सही गाइडलाइन दे गाइडलाइन दे पाऊँ। और जैसे क्या होता है एक्टिंग में आप किसी को जब किसी को रेफ़र कर सकते हैं, किसी को अच्छा ट्रेनिंग दे के उसको आप ऑडिशंस के लिए भेज सकते हैं। बट जैसे टेक्निकल कोर्स है, डायरेक्शन का, एडिटिंग का, कैमरा का, प्रोडक्शन का, एडिटिंग का, उसमें मेरा हंड्रेड परसेंट होता है कि अगर आप उसको अच्छा ट्रेनिंग दे देंगे और उनको एक कहीं ना कहीं अगर मैं अच्छा काम कर रहा हूँ तो आप भी कनेक्ट होंगे या कोई और भी आदमी कनेक्ट होता है तो वो ईजिली मेरे बच्चे को काम पे रख लेता है, क्योंकि मेरी ट्रेनिंग अच्छी होती है।
हाँ।
यहाँ पे नेशनल अवार्ड विनर आते हैं क्लास देने के लिए, वो इसलिए आते हैं कि मेरा कॉज अच्छा है, मेरा सोच सही है शायद, तो इसी वजह से वो जुड़ते हैं मेरे साथ मेरे साथ।
नहीं, मैंने ऐसा सुना था कि आ, कहीं इंटरव्यू में ही सुना था कि आप बहुत सारे स्टूडेंट्स जो आते हैं उनको रहने के लिए घर भी देते हैं, उनका खर्चा उठाते हैं।
यस, नहीं आ, क्या होता है ना, आ, रहने का जो स्ट्रगल मैंने झेला है ना, कहीं ना कहीं मैं फील करता हूँ कि मेरे जैसे लोग जो आते हैं मुंबई में रहने का सबसे बड़ा समस्या होता है।
हम्म।
उनका सबसे पहला कोई अच्छा घर अच्छा रहने का मिले तो बाकी चीज़ें आप कर लेंगे।
तो मैं उनको अगर उसे रहने का प्रॉब्लम है तो मैं उसे मेरे काफ़ी मैंने खुद का भी अपना स्पेस ले रखा है या और भी पीजी से कांटेक्ट कर रखा है, तो मैं किसी को जो मेरे पास में आते हैं मैं रहने का प्रॉब्लम नहीं होने देता हूँ। रहा रहने का जब प्रॉब्लम सॉल्व हो गया तो उसको एक अच्छा ट्रेनिंग दे दो, उसका अच्छा ट्रेनिंग दे दो, फिर वो नए लोग होते हैं। इस फील्ड में बिना रेफरेंस का कोई आपको काम पे नहीं रहते हैं, तो उनको मैंने रेफरेंस दे दिया तो फिर उन्हें काम मिल जाती है। और एक काम अगर कोई करता है तो उस पर उसके दस कॉन्टैक्ट बन जाते हैं, उस कॉन्टैक्ट से फिर वो आगे बढ़ता जाता है।
लेकिन जैसा कि आप मुंबई जैसे शहर में आप देख रहे हैं कि मौका निकल गया, मतलब निकल गया तो लोग भूल जाते हैं। आपके साथ भी ऐसी बहुत सारी घटनाएं हुई हो,
आ, मतलब जो मतलब मेरे स्टूडेंट्स कोई आगे निकल गए तो भूल जाते हैं ऐसा।
स्टूडेंट होंगे आपके करीबी जो होंगे, बहुत सारे ऐसे होंगे जो आपका फ़ायदा उठा के निकल जाते हैं, फिर भी उसके बाद आप अच्छा कर रहे हैं उनके साथ।
देखिए क्या होता है, इम्पोर्टेंट है कि आपको अच्छा को अपना अच्छा ही नहीं छोड़ना चाहिए, वो बुरे से वो उसने क्या किया नहीं किया उसका अपना व्यवहार, अपना विचार, अपना सोच, बट मेरा जो नेचर है मैं उसको उसकी वजह से उसने मुझे चीट किया, उसने मुझे बेवकूफ़ बनाया तो मैं अपना नेचर चेंज कर दूँ, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। तो काफ़ी लोग हैं, सबका अपना न, अपना नसीब होता है कौन क्या करता है, बट मैं कोई एक्सपेक्टेशन नहीं रखता हूँ कि कोई मुझे ऐसा है, सबका अपना डेस्टिनी है, अपने डेस्टिनी पे सब बढ़ रहा है। बट मैं मेरा हमेशा I will stand कि जो सच में डिजर्विंग है उनको प्रमोट किया जाए, उनको सही गाइडलाइन दिया जाए। और मैं मेरा कॉज शायद मेरे गांव से ज़्यादा बड़ा है, इसी वजह से मैं अपने गांव को भूल के आज इस कॉज के लिए खड़ा हूँ यहाँ पे।
हाँ, एक्टिंग में क्या ज़रूरी है ऐसी चीज़ जो एक्टर को होना चाहिए कि ये चीज़ें मैं करूँगा, चलो प्रैक्टिस कर रहा है, एक्टिंग सीख रहा है, लेकिन उसके बाद भी बहुत सारे लोग एक्टर नहीं बन पाते हैं, तो जो नहीं बन पाते उनको आप क्या?
फर्स्ट थिंग ये सोचता हूँ कि एक्टिंग जो आप जो करना चाहते हो काफ़ी बड़ा चीज़ है, छोटा चीज़ नहीं है, तो एक अच्छा टाइम लेगा वो, और अच्छा टाइम लेगा।
हम्म,
और एक डेडिकेशन और डिसिप्लिन बड़ा छोटा वर्ड है और बड़ा आसानी से लगता है कि हाँ हम करेंगे, बट मैंने काफ़ी सालों में काफ़ी लोग जुड़े हैं मेरे से, बट डीसी की डिसिप्लिन और डेडिकेशन मेंटेन सब नहीं कर पाते हैं। मैंने बोला लास्ट टाइम भी मैं बता रहा था कि पाँच परसेंट लोग सक्सेस होते हैं और पाँच परसेंट ही लोग उस डिसिप्लिन और डेडिकेशन को फॉलो कर पाते हैं। बड़ा आसानी होता है कि मैं कोई भी मेरे पास में स्टूडेंट होता है तो मैं सबको बोलता हूँ सुबह पाँच फाइव ए एम पाँच बजे सुबह उठो एज एन एक्टर, वो तुम्हें सुबह उठ के प्रैक्टिस करना पड़ेगा, तुम्हें यूनिवर्स से कनेक्ट करना पड़ेगा। और मैं हमेशा अक्षय कुमार का इस चीज़ के लिए हमेशा अप्रिशिएट करता हूँ कि वो हमेशा बोलते हैं कि सुबह आज तक कभी मुंबई में उन्होंने उगते हुए सूरज को देखना मिस नहीं किया। फोर थर्टी में उठते हैं, कोई भी पार्टी हो रही हो, कहीं भी पार्टी हो रही हो, कोई पार्टी नहीं अटेंड करते हैं, किसी भी अंबानी पार्टी में हमको नहीं देखोगे, क्योंकि वो नाइन थर्टी में बेड पे सो जाते हैं, फोर थर्टी उठते हैं।
लेकिन ये उनके लिए पॉसिबल है ना जो ऑलरेडी सक्सेस पा चुके हैं।
नहीं, देखिए
हमारे जैसे इंसान के लिए साढ़े नौ बजे सोना ईजी तो नहीं होगा।
नहीं, जैसे इसके लिए मैं ज़रूर ये तो है कि जो आप जैसे राइटिंग में हो या अदर क्रिएटिव वर्क हो तो अब लेट नाइट करते हो, बट एज एन एक्टर मैं स्पेशल मैं डायरेक्टिंग डायरेक्शन एडिटिंग वाले को ऐसा नहीं बोलता हूँ, बट इन एक्टिंग ना तो उसमें आप कर सकते हैं। जो लोग एस्पायरिंग एक्टर्स हैं कि सुबह पाँच बजे उठ के आपको दो तीन घंटे की प्रैक्टिस, जैसे सिंगर रियाज करते हैं वैसे एक्टर को अपने आवाज़ पे, स्क्रिप्ट पढ़ने की, डायलॉग्स डिलीवरी पे, अपने बॉडी लैंग्वेज के एक्सरसाइज को करना चाहिए। तो एज एन एक्टर अगर आप हो तो आपको ये डिसिप्लिन तो फॉलो करना ही पड़ेगा।
हम्म। ईश्वर पर आपकी कितनी आस्था है?
हंड्रेड परसेंट सब तो ईश्वर की कृपा से ही, जिसको आप हम और आप बोल रहे हैं तो ईश्वर ही है ना।
पूजा पाठ करते हैं हम बाकायदा?
हंड्रेड मेरा पूजा पाठ हो एक घंटे का डेली का ये रूटीन है मेरा पूजा, सुबह उठ के सब सूर्योदय के समय सूर्य भगवान को जल देना और एक घंटा का ओम चैंटिंग करना, और ये मेरा रूटीन है डेली का।
क्या फील करते हैं आप जब आप पूजा,
मेरा सबसे अच्छा परम आनंद उसी पूजा के टाइम में ही आता है।
क्या आपकी ऐसी मतलब कोई प्रॉब्लम भी होती है वो सॉल्व हो जाती है? जब आप पूजा करते हैं तो आपको आइडिया मिलता है कि हाँ ये मैं कर रहा था, ये चीज़ें होनी चाहिए थी और ऐसा हो गया।
हंड्रेड परसेंट मुझे क्या होता है ना, पूजा करने से मुझे, मैंने ये मुझे काफ़ी अच्छे इनोवेटिव आइडियाज़ आते हैं जो मुझे यहाँ पे काफ़ी हेल्प करता है मेरे प्रोफेशन में। काफ़ी अच्छा सोच आ गया जब आप उस मेडिटेशन के दौरान होते हैं। या दूसरा क्या होता है कि ऊपर वाले से जो माँगता हूँ ऊपर वाला देर सवेर दे ही देता है। तो सबसे इम्पोर्टेंट क्या चाहिए होता है, सुखी जीवन चाहिए होता है कि आप सुखी हो, खुश हो, पैसों का अंत नहीं है, किसी भी चीज़ों का अंत नहीं है, बट आपके जो भी हैं उसमें आप खुश रहे, सुखी रहे, उसी में आनंद होता है। तो वो आनंद मुझे प्राप्त है और इसके लिए मैं ऊपर वाले का शुक्रगुजार हूँ। और मुझे ये यही आनंद चाहिए।
देखिए आज आप सफल हैं, आप ऊपर वाले का शुक्रिया अदा भी कर रहे हैं, इनके बारे में बातें कर रहे हैं, पूजा कर रहे हैं, लेकिन जब आप सक्सेस नहीं मिली थी आपको, क्या आप अपनी ज़िंदगी को कभी कोसा करते थे, यार क्यों आया मैं मुंबई, क्यों दिल्ली गया, अपने गांव में ही पड़ा रहा होता, वही कुछ कर लेता, खेती वगैरह?
नहीं, ऐसा तो कोई मैंने कोसा नहीं, क्योंकि मेरा I was very clear कि मुझे क्या अचीव करना था। और क्या होता है, मैं काफ़ी बिलीव करता हूँ स्पिरिचुअली, तो आपका वो जो भी आप कर रहे होते हैं ना, ऊपर वाले का इशारा होता है, बस आप उसको फॉलो कर रहे, रहे होते हैं। मुझे किसी चीज़ का रिग्रेट नहीं है, क्योंकि वो सब इंडिकेशन सब ऊपर वाला, जैसे मैं अगर एक्टर बनता या डायरेक्टर बनता तो इंडिविजुअल मैं एक्टर और डायरेक्टर बनता, बट मैंने एक ऐसा प्लेटफॉर्म बनाया यहाँ से मैं कितनों का ड्रीम पूरा कर सकता हूँ। आई हैव द अपॉर्चुनिटी कि मैं अपने जैसे कितने लोगों को एक्टर बना सकता हूँ, डायरेक्टर बना सकता हूँ। तो ये मुझे यहाँ
आपकी आपके इंस्टीट्यूट से सीखकर अभी तक कितने स्टूडेंट कहाँ कहाँ पहुँचे?
देखिए, मेरे इंस्टीट्यूट से सीख के कोई शाहरुख खान, सलमान खान या कोई ऐसा बड़ा नहीं बना, but there are lot of people जो काफ़ी नोन नहीं है बट काफ़ी अच्छा काम कर रहे हैं, सीरियल्स में आ रहे हैं, वेब सीरीज़ में काम कर रहे हैं, एड फिल्म्स में काम कर रहे हैं, फिल्मों में कर रहे हैं, but they are no not known like any big big name. तो ऐसे काफ़ी सारे टेक्निक अगर एडिटिंग और डायरेक्शन की बात करते हैं तो काफ़ी लोग हैं जो एज एडिटर काम करते हैं, एज डायरेक्टर काम कर रहे हैं। काफ़ी छोटे छोटे लोग जो सिक्योरिटी गार्ड के गार्ड उनका फादर था, ऑटो चलाते थे, ऐसे लोग आज अच्छा खासा वन लाख मंथली रन कर रहे हैं। जो मुझे एक बार बोलता था कि सर मुझे स्पॉट बॉय में काम लगा दो, मैंने उसको ट्रेनिंग दे के आज वो two lakh rupees monthly earn कर रहा है एज सीरियल डायरेक्टर। तो ऐसे काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स हैं जी।
हम्म।
तो ऐसे काफ़ी अनसंग हीरोज हैं जो मेरे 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 इंस्टीट्यूट से अभी तक हीरो नहीं है, बट काफ़ी सारे अनसंग हीरोज हैं इंस्टीट्यूट से।
अच्छा, टीवी सीरियल की शूटिंग में और फिल्मी शूटिंग में क्या अंतर है?
देखो आप सीधा सबसे बड़ा अंतर है कि टीवी आप डेली अगर मतलब डेली बेसिस पे आ रहा होता है तो अगर आप उनकी क्वालिटी का और फिल्म आप मतलब हंड्रेड सेवेंटी सिक्सटी डेज में, सेवेंटी डेज में, थर्टी फोर्टी डेज में आप एक फिल्म बनाते हैं, दो घंटे की फिल्म बनाते हैं और ये forty thirty five thirty minute का फुटेज आपको ये डेली शूट करके देते हैं।
हम्म।
तो दो घंटे का फुटेज आप कितनी देर में दे रहे हैं? सात सिक्सटी डेज में दे रहे हैं। और यहाँ पे थर्टी मिनट थर्टी मिनट नहीं, ट्वेंटी टू मिनट्स का फुटेज आप दे रहे हो एक दिन के शूट में, तो वो डिफरेंस तो आप खुद ही समझ सकते हैं कि <laughs> क्या डिफरेंट होता होगा। तो फिल्म एक बड़ा कैनवास होता है और लाइफ टाइम होता है फिल्म। आप हमेशा सीरियल रिपीट आप नहीं देखते, बट फिल्म में हमेशा रिपीट आप देखते रहते हो। आज भी हम दिलीप कुमार की मूवी देखते हैं, अमिताभ जी की पुरानी फिल्में, तो तो फिल्म एक अलग कैनवास होता है, अलग चीज़ होता है, दोनों को कंपेयर किया ही नहीं जा, जा सकता। उनके भी काफ़ी काफ़ी कंस्टेंट है टीवी वालों के।
अच्छा, जिस तरह से पिछले ढाई तीन साल में bollywood का थोड़ा सा जो नाम खराब हुआ है किन न कि, किसी वजह से, जैसे ड्रग्स के केस हैं या सुशांत वाला मैटर है, उसके बाद लोगों ने साउथ की फिल्मों को देखना शुरू किया, वहाँ से अच्छी क्वालिटी वाली फिल्में मिली, अच्छी स्टोरी वाले अ, संस्कारों वाली फिल्में आ रही हैं, हिंदुत्व को लेकर फिल्में आ रही हैं, लोग पसंद कर रहे हैं। इसका कितना असर पड़ा है bollywood के ऊपर?
कहीं ना कहीं जैसे अगर मैं, मुझे अभी जैसे मूवी का वेट है तो मुझे पुष्पा थ्री का वेट है कि Pushpa three, Pushpa sorry Pushpa two movie कब आएगी, तो इस जब भी आएगी तो मैं देखूंगा। आर आर की पार्ट आएगी तो, तो फिर बस मैंने कभी इससे पहले साउथ की मूवी नहीं देखा था, बट ये क्योंकि ये मुझे हमें अब मिलने लगा है, अवेलेबल होने लगा है कि हम देख सकते हैं।
हम्म।
शायद ये जो मूवी आई थी बाह क्या नाम था, बाहुबली, उसके बाद से बाहुबली ने जो एंटरटेनमेंट या जिस तरह की प्रस्तुति की ना, वो काफ़ी कनेक्ट कर किया हमें साउथ के लिए।
बाहुबली। हम्म।
और जब उनके एक्टर्स को देखते हुए इतने रिचुअल्स और इतने मतलब क्या होता है, we should proud on yourself. आप अपने हिंदी को लेके प्राउड हो, और यहाँ अपने यहाँ क्या होता है कि आप हिंदी में मूवी बना रहे हैं बट आप हिंदी को लेके सेम फील करते हैं।
हम्म।
फिर चीज़ें जब आत्मा, जो आपका आत्मा है उस पर ही प्राउड नहीं हो, उसको लेके असेम्ड हो, तो फिर चीज़ें कैसे अच्छी होंगी। तो दे आर साउथ की अगर बात करें तो they are very proud on their cultures, their their अपनी चीज़ों को लेके काफ़ी प्राउड है, काफ़ी अच्छे तरीके से दिखाते हैं।
जो अपने तो जब आपको एक अच्छा ऑप्शन मिलने लगेगा, शायद पहले ऑप्शन नहीं होता था इन मूवी को देखना, बट बाहुबली से काफ़ी अच्छा लोगों ने ऑडियंस ने रिस्पॉन्स दिया और फिल्में भी नॉर्थ के मार्केट में ये साउथ की फिल्में आने लगी। तो जब आपके पास अच्छा इंटरटेनमेंट मिलेगा तो वहाँ पे सब उसको देखेंगे।
हाँ, लेकिन आपने देखा होगा कि साउथ के लोग कल्चर को प्रमोट कर रहे हैं अपनी फ़िल्मों में, अपनी सभ्यताओं को नहीं भूले हैं। लेकिन bollywood की बहुत सारी फ़िल्मों में आप देख सकते हैं बहुत सारे स्टैंड अप कॉमेडियंस भी हैं जो हिंदू देवी देवताओं के प्रति अभद्र टिप्पणियाँ करते हैं। तो फेम तो मिल जाता है, लेकिन कहीं ना कहीं आप दूसरे की धार्मिक भावना के साथ, आस्था के साथ खिलवाड़ कर रहे हो।
अगर ये नाम एक तो बुरा ही नाम होता है, एक अच्छा ही नाम होता है। अगर ये फेम पा रहे तो बुरा नाम मिल रहा है इन्हें, कोई अच्छा नाम नहीं मिल रहा है कि आप अपनी हिंदू देवी देवता और कहीं ना कहीं अपने को फेम बनाने के चक्कर में ये ऐसा कर रहे हैं कि अपने हिंदू देवी देवता अपनी चीज़ों को गलत बोल रहे हैं। शायद उनको उनसे उस माध्यम से ज़्यादा ईजिली वो हाईलाइटेड हो जाते हैं, तो उसका रास्ता चूज करते हैं, पर उसको डिफेम बोलेंगे, वो फेम नहीं बोलते, उसको डिफेम ही बोलते हैं। और उस फेम से कुछ फ़ायदा होता नहीं है, किसी का फ़ायदा हुआ नहीं आज तक।
तो जहाँ से आपने करियर शुरू किया था वहाँ से आज आप कहाँ देखते हैं, आपको कैसा लग रहा है आपको, आ, आप आपकी ज़िंदगी कैसी लग रही है?
मुझे काफ़ी काफ़ी अच्छा लगता है अपने आप में कि कहीं ना कहीं आप जो मतलब अपने जो सपने थे आप इन लोगों में देख रहे हैं, और काफ़ी जो लोग जो अच्छा काम करते हैं, जो आगे बढ़ रहे हैं, तो उनको देख के कहीं ना कहीं काफ़ी अच्छा रिलीफ मिलता है। तो काफ़ी मुझे मज़ा आता है। मुझे इसमें मज़ा आता है कि कोई भी मेरे पास में कोई भी स्टूडेंट आता है तो एक ड्रीम लेके आता है, तो मैं उसे एक चैलेंज की तरह लेता हूँ, उसका वो ड्रीम पूरा हो, उसकी लाइफ को और बेटर कर सकूँ। तो जहाँ तक मैं हंड्रेड परसेंट उनको दे सकता हूँ एज इंस्टीट्यूशन, एक सही ट्रेनिंग, सही गाइडलाइन, सही प्लेटफॉर्म, पूरा hundred percent I am very honest कि मैं उनसे दूँ। और यही रीज़न है कि मुंबई जैसे महानगरी में जहाँ इतने महा महा महारथी लोग बैठे हैं, वहाँ आज भी मैं टिका हुआ हूँ, क्योंकि मेरा इंटेंशन प्योर है, मेरा एक काफ़ी इम्पोर्टेंट वॉच है जो मैं कर रहा हूँ।
बिल्कुल। और कुछ ऐसी चीज़ें जो आप शेयर करना चाहते हैं अपने ब्लेसिंग ड्रीम से जो मिस हो गई हो?
जैसे मैंने और तो लगभग मैंने सारा कुछ बता ही दिया है। ट्वेल्व ईयर्स हो गया मुझे इसे स्टार्ट किए हुए प्लेसिंग ड्रीम्स को। नाम भी मैंने प्लेसिंग ड्रीम्स इसलिए लगा था, वो कोई भी यहाँ पे जो एक्टर या डायरेक्टर या एडिटर बनना चाहता है वो सर्वाइवल के लिए नहीं आता है, वो कोई जॉब भी कर सकता था सर्वाइवल के लिए या कुछ और भी करियर के लिए कर सकता था। यहाँ पे कोई भी अपना एक ड्रीम लेके आता है कि मुझे एक्टर बनना है, मुझे डायरेक्टर डायरेक्टर बनना है, वो एडिटर बनना है, वो एक ड्रीम जॉब होता है, ड्रीम होता है उसका। उस ड्रीम को सही से गाइडलाइन दिया जा सके, उसको पूरा किया जाए, तो उसमें एक अलग ही आनंद है। एक तो होता है आप इंडिविजुअल नहीं, आप इतने सारे लोगों का ड्रीम को रास्ता दिखा रहे हैं। That's why it's a blessing dream. और ये I am thanks ऊपर वाले का जो मुझे इस का, का, काम के लिए चुना इन्होंने। और कोई भी स्टूडेंट आता है मेरे पास तो नहीं बोलता कि ऊपर वाला अगर मैं उससे कुछ प्रॉमिस करूँ तो फुलफिल करे, कहीं मुझे झूठा ना साबित होने दे। तो ये मेरा हमेशा प्रेयर होता है ऊपर वाले से कि मुझे कभी छोटा ना हो और कोई मेरे पास में एक ड्रीम लेके आ रहा है तो उसको ड्रीम पूरा हो।
हम्म। चलिए नंदन जी, आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा। बहुत सारे एक्सपीरियंस आपने शेयर किए, बहुत सारी ऐसी भी चीज़ें शेयर की है जिससे आने वाले जो यंग स्टूडेंट हैं वो कुछ सीख सकते हैं। ज़िंदगी को जीने का आपने अनुभव बताया कि कम संसाधनों में भी आप ज़िंदगी जी सकते हैं, ज़िंदगी में आगे बढ़ सकते हैं।
और एक्टिंग इज़ नॉट अबाउट कि आपको एक्टर बनना है, इट्स लाइक जो हम लोग क्लास में सिखाते हैं, इसे लाइफ टाइम एक्सपीरियंस होता है। जो हमारे टॉपिक से आपको किसी भी चीज़ में अच्छे काम आ सकता है। आप एक अच्छा पॉलिटिशियन बन सकते हैं, एक अच्छा वक्ता बन सकते हैं, आप एक अच्छा स्पीकर बन बन सकते हैं, एक अच्छा एक्सप्रेसिव इंसान बन सकते हैं जो अपनी हर एक इमोशन को अच्छे से एक्सप्रेस कर पाए। तो एक्टिंग आपको हर एक एस्पेक्ट ऑफ लाइफ में काम आता है।
बिल्कुल।
और मुझे आपको थैंक्स कि मुझे एक अपॉर्चुनिटी दिया, एक प्लेटफॉर्म दिया जहाँ मैं अपनी बात रख सकूँ। और मैं कभी अपने आप को हीरो वैसा नहीं समझता हूँ या कोई सक्सेसफुल नहीं समझता हूँ। मैं आज भी अपने हर एक स्टूडेंट को ही बोलता हूँ I am a big time failure. मैं आज भी आपके सामने बोलता हूँ I am big time failure, और मैं चाहता हूँ कि मेरे जैसे लोग फेल्योर ना हो। ये
नहीं क्यों, लेकिन ऐसा क्यों बोलते हैं कि आप बिग टाइम फेलियर हैं जबकि आप सब कुछ प्राप्त कर सकते
कहीं नहीं, हाँ नहीं नहीं कुछ कहीं ना कहीं आप एक्टर बनना चाहते थे बट आप एक्टर नहीं बन पाए। आपने एक
हैं। रिग्रेट नहीं करना चाहिए कि आप नहीं बन पाए तो नहीं बन पाए, कहीं और जाइए।
हाँ नहीं, तो इसलिए मैं बोलता हूँ, इसलिए मैं जो आता है उनको बोलता हूँ कि तुम ये चीज़ें करने से तुम सक्सेस हो सकते हो, बिकॉज एक कहीं ना कहीं फेल्योर आदमी आपको बता सकता है क्या नहीं करना चाहिए कि आप आप सक्सेसफुल बन सकते हैं। तो मैं कोई ऐसा नहीं बोलना चाहता हूँ कि मैं बड़ा हीरो हूँ या बड़ा सक्सेसफुल इंसान हूँ। I am always <laughs> मैं एक अनसक्सेसफुल इंसान हूँ जो मैं चाहता है कि हर स्टूडेंट उसका सक्सेसफुल बने।
कैसे मतलब इतनी ऊंचाइयों पर पहुंचने के बाद भी आप ज़मीन पर इतना जुड़े हुए, ये कहाँ से, मतलब आपके माता-पिता से मिला हुआ है कि आप?
नहीं नहीं, आप कोई अगर नहीं समझता इस बात को तो बेवकूफ़ी है। आप इसी ज़मीन पे हैं और इसी ज़मीन में मिल जाएंगे तो हमेशा आप ज़मीन पे ही रहें तो ज़्यादा अच्छा है। तो जितना ग्राउंडेड रहेंगे उतना अच्छा रहेगा और इसी ग्राउंड में हमें मिलना है, तो सिंपल सा चीज़।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद, आपने अपना समय दिया।